अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम स्टडी कर रहे हैं Electric Potential Difference या potential difference and electric potential. तो यहाँ पे जो है हम दो टॉपिक्स जो है इसको हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले जो है Electric Potential Difference और Electric Potential है क्या। Electric Potential Difference को हम सिंपली Potential Difference भी कहते हैं। तो ये जो है Electric Potential Difference जो है और ये Electric Potential है, इनमें जो है डिफरेंस क्या है। अगर हम देख लें इनमें डिफरेंस जो है ये इटसेल्फ जो है वर्ड डिफरेंस है। अगर जो है हम ये वर्ड डिफरेंस को हम हटा दें then we will get electric potential और ये भी Electric Potential है। तो दोस्तों नॉर्मली जो है डेली लाइफ में जब हम डिफरेंस की बात करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि हम दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं और उनमें जो है एक को हम कहते हैं कि ये इसके मुकाबले में बेहतर है। अगर फॉर एग्जांपल हम स्टूडेंट की एग्जांपल ले लें तो स्टूडेंट अगर एक स्टूडेंट ए है और एक स्टूडेंट बी है और हम कहें कि ये स्टूडेंट ए जो है वो जो है वो काबिल है स्टूडेंट बी के मुकाबले में, तो हम इसको कहते हैं स्टूडेंट डिफरेंस। और अगर हम बी स्टूडेंट जो है वो बीच में से हम निकाल दें तो फिर कंपैरिजन के लिए कोई, कोई रहता ही नहीं है, देयर इज नो डिफरेंस, फिर हम सिर्फ स्टूडेंट का लफ्ज़ ही हमारे पास रह जाता है। तो यहाँ पे जो है हमारे पास दो इक्वेशंस है, एक इक्वेशन वन है और एक इक्वेशन टू है, दोनों जो है potential energy के बारे में है। इक्वेशन वन जो है ये electric potential energy difference, it gives us the electric potential energy difference. यहाँ पे अगर हम देख ले ये जो है यहाँ पे एक पॉइंट बी है और एक पॉइंट ए है, तो इसका मतलब यह है कि Electric Potential Energy Difference जो है ये दो पॉइंट्स ए और बी के दरमियान है। और इक्वेशन टू को अगर हम देख ले there is no two points, कोई दो पॉइंट्स नहीं है, सिर्फ एक पॉइंट आर जो है हमें दिया गया है, तो इसको इसके साथ जो है डिफरेंस का लफ्ज़ नहीं है। तो ये इक्वेशन वन को अगर हम देख ले, इस इक्वेशन वन से अगर हम एक पॉइंट को निकाल ले, फॉर एग्जांपल अगर हम पॉइंट ए को अगर मैं निकाल दूँ और मैं कहूँ कि पॉइंट ए पे जो है एनर्जी Potential energy यहाँ पे ज़ीरो है, तो देन जो है हमारे पास सिर्फ ओनली आर बी रह जाता है जो इक्विवेलेंट है इस इक्वेशन टू के। अगर बी से यहाँ से यहाँ पे ये स्क्वायर नहीं है, ये जो है स्क्वायर को मैं हटा देता हूँ, तो हमारे पास इक्वेशन टू जो है फिर देन दो, दोनों जो है वो इक्वल हो जाते हैं। तो ये हो गया जो है एनर्जी के बारे में। तो सिमिलरली जो है electric potential difference and electric potential के दरमियान भी यही फर्क है। अगर दोनों में से डिफरेंस का लफ्ज़ हटा दे तो फिर हम दोनों इक्वल ही हो जाते हैं। तो potential energy की हम सिंपल जो है अगर डिफिनीशन करना चाहे तो उसकी डिफिनीशन यह है Potential difference की, potential energy difference per unit test charge. यानी अगर हम कहें कि हमारे पास दो, एक चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है लेट सपोज, और ये पॉइंट बी पे है, पॉइंट बी पे है, और एक टेस्ट चार्ज है क्यू नॉट जो पॉइंट ए पे है। अब जो है हम क्या करते हैं, हम ये टेस्ट चार्ज जो है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक लेके जाते हैं अगेंस्ट द फील्ड, देन हम we need to do work. तो जब हम वर्क करते हैं वो वर्क जो है स्टोर हो जाती है as a potential energy, as a potential energy. तो हम अगर क्यू चार्ज को पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ले जाने में हम वर्क करें डब्ल्यू, तो एक यूनिट चार्ज जो है उसको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ले जाने में कितना वर्क जो है हमें चाहिए, दरकार होता है। तो उसके लिए जो है उसको हम पे रहा यूनिट चार्ज पे काम, तो वो जो है एक्चुअली एक्स की इसको अगर हम देख लें दिस और दिस इज इक्वल टू, ये एक्चुअली Potential difference है, वर्क डन पर यूनिट। अगर ये टेस्ट चार्ज हम कंसीडर करें, इसको हमें टेस्ट चार्ज कंसीडर करो, तो यहाँ पे जो है ये क्या है, ये Potential difference है। और ये वर्क जो है इसको ये जैसे मैंने पहले बताया, it store your work store as a potential energy Q naught. तो लिहाजा जो है इस इक्वेशन से हम Potential difference की डिफिनीशन यू करते हैं। मैथमेटिकली हम उसको पहले यू लिखते हैं कि potential energy difference per unit test charge, और ये या work done per unit test charge. तो इसकी डिफिनीशन अगर हम लिखना चाहें तो work done per unit test charge is called potential difference, या फिर हम इसकी डिफिनीशन यू भी कर सकते हैं potential energy difference per unit test charge. तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इसकी मैथमेटिकल डिफिनीशन इसको अगर हम लिखना चाहें तो इसको हम यूँ भी लिख सकते हैं, work done from A to B per unit test charge is equal to potential energy difference per unit test charge. और इसकी यूनिट अगर हम देखें, एनर्जी की यूनिट जो है वो जूल है, चार्ज की यूनिट कूलम है, तो चार joule per coulomb which is equal to volt. और ये एक Potential energy difference जो है ये एक स्केलर क्वांटिटी है। तो ये तो हो गया Potential difference, यानी work done, work done per unit test charge, या हम potential energy difference per unit test charge is called potential difference. ये Potential difference जैसे मैंने आपको पहले बताया उसको हम कहते हैं Electric potential difference कहते हैं।
अब आते हैं electric potential, only electric potential. तो उसको जो है अगर हम वहां से जो है अगर पॉइंट बी हम हटा दे, एट ए पॉइंट जो है potential एट ए पॉइंट, उसको हम Electric Potential कहते हैं और उसको हम जो है V is equal to potential energy per unit test charge. अगर इस इक्वेशन को देख लें, it shows the difference, it gives us the difference. और यहाँ पे भी जो है it gives us the difference in energy. यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है, वो potential है और energy में भी कोई डिफरेंस नहीं है। बाकी जो है यूनिट जो है वो सेम ही है, इसकी यूनिट और उसकी यूनिट जो है यहाँ पे भी जूल है पर कूलम है। तो दिस जो है ये वाला जो है Potential difference जो है ये दो पॉइंट्स के दरमियान लेते हैं और ये एट ए सिंगल पॉइंट हम कंसीडर कर लेते हैं। अब हम एक और पॉइंट की तरफ आते हैं कि ये potential जो है it can be positive, negative and zero. अब ये किस वक्त जो है पॉजिटिव है, किस वक्त नेगेटिव और किस वक्त जीरो। अगर हमारे पास एक पॉजिटिव चार्ज है, उसके नज़दीक हम कोई पॉइंट ले लें तो उस पॉइंट पे potential जो है उसको हम पॉजिटिव कंसीडर करते हैं। कैसे? फॉर एग्जांपल अगर ये एक पॉजिटिव चार्ज है और ये एक हमारे पास टेस्ट चार्ज है एट ए इनफाइनाइट पॉइंट, जहाँ पे मैं potential कंसीडर करता हूँ कि ये ज़ीरो है और यहाँ पे potential जो है वो ज़ीरो नहीं है। तो अगर हम टेस्ट चार्ज को ले आना चाहे towards this charge, positive charge, और किसी एक पॉइंट फॉर एग्जांपल अगर ये एक पॉइंट है, इस पॉइंट पर हम ले आना चाहें तो फिर इस सूरत में जो है potential जो है Potential difference जो है वो इंक्रीज होगी, यानी Potential difference जो है in this case will be increase greater than zero और energy potential energy difference will also increase. वो कैसे? देखो यहाँ पे अगर हम देख लें ये पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे electric field की डायरेक्शन यो है और ये टेस्ट चार्ज जो है ये भी पॉजिटिव है, ये हम पॉजिटिव लेते हैं। तो अगर मैं, अगर हम इसको यहाँ इनफाइनाइट पॉइंट से यहाँ तक ले आना चाहें तो हम we need to do work against the field, और जब हम अगेंस्ट the field काम करते हैं तो वो काम स्टोर हो जाती है at that charge as a potential energy. तो यहाँ पे Electric Potential जो है वो इंक्रीज होगी और ये इलेक्ट्रिक फोर्स जो है वो इस टेस्ट चार्ज पे पाज नेगेटिव वर्क करेगा, क्योंकि ये इसको हम जब इस साइड पे लेके आना चाहें तो electric this electric force will apply do work in this direction, negative work done जो है वो होगा। तो इस किस्म की सूरत में आ, जो है potential इंक्रीज होगी। और नेगेटिव किस वक्त होगी? वो उस वक्त होगी अगर हमारे पास एक नेगेटिव चार्ज है और उसके नियर हम एक पॉइंट ले लें तो वहाँ पे जो है Potential difference जो है वो नेगेटिव होगी। वो कैसे? फॉर एग्जांपल अगर ये एक नेगेटिव चार्ज है और ये एक पॉजिटिव चार्ज है, टेस्ट चार्ज है और ये इनफाइनाइट पॉइंट पे है जहाँ पे potential जो है वो ज़ीरो है, तो ये जो है इसके दरमियान जो है वो क्या होगा? अट्रैक्टिव फोर्स होगा। This negative charge will attract this, अगर मैं इसके करीब ले आना चाहूँ तो अट्रैक्ट टू इटसेल्फ, तो जो है electric field की डायरेक्शन जो है वो यू है, तो फील्ड के खिलाफ काम नहीं हो रहा। अगर हम मैं इसको इस पॉइंट पे ले आना चाहूँ, इस पॉइंट पे, तो it is along, work done is along the field. तो यहाँ पे potential energy जो है, Potential difference जो है वो डिक्रीज और potential energy जो है ये भी डिक्रीज होगी। इसके बाद जो है ज़ीरो कब होगी? If the potential is zero, no net work is done by the electric force as the test charge moves in from infinity to that point. यानी अगर किसी पॉइंट पे जो है potential ज़ीरो है तो इलेक्ट्रिक फोर्स जो है उसको कुछ काम नहीं करना पड़ेगा, तो इस किस्म की सूरत में जो है वो potential ज़ीरो होगी। अब जो है हम एक, एक और बात की तरफ आते हैं। हमने कहा था कि इलेक्ट्रिक फोर्स जो है वो conservative है और जो है potential energy जो है, अगर हम एक टेस्ट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट लेके जाना चाहें तो it is independent of the path. तो potential जो है, potential energy जो है ये क्या है? इंडिपेंडेंट ऑफ अ पाथ है। तो जब potential energy independent of path है तो हमारे पास इक्वेशन है Potential difference का, potential energy difference per unit test charge. तो ये इक्वेशन हमें सजेस्ट कर रहा है कि वी जो है Potential difference जो है it is also independent of a path. अब जो है हम, हम energy की जो यूनिट है उसको थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। जब हम एटॉमिक लेवल पे बात करते हैं तो हम कहते हैं कि energy की यूनिट जो है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। और हम अगर इस इक्वेशन को देख लें, इस इक्वेशन को, अगर इसको हम यूँ लिखते, लिख सकते हैं Q and potential difference. अगर हम Q को रिप्रेजेंट करें एज ए एलिमेंट्री चार्ज और Potential difference की यूनिट जो है वो वोल्ट हम ले लें, तो this equation जो है it gives us electron volt. इसकी हम एक एग्जांपल लेते हैं। एग्जांपल फॉर, फॉर एग्जांपल हमारे पास कार्बन है। कार्बन में सिक्स इलेक्ट्रॉन अगर हम उसे रिमूव करें और दो पॉइंट्स है, एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है, इसके दरमियान जो है Potential difference जो है मैं कहता हूँ कि ट्वेंटी किलो वोल्ट है। तो ये सिक्स इलेक्ट्रॉन जो है किसी पॉइंट से, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाना चाहे तो इट, तो सिस्टम की energy जो है वो क्या होगी, चेंज होगी। कैसे? फॉर एग्जांपल ये इक्वेशन जो है ये इक्वेशन हमें ये शो कर रहा है क्यू इन डी ये इक्वेशन हमें शो कर रहा है कि अगर चार्ज जो है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जा रहा है तो सिस्टम की energy जो है वो चेंज होती है। ये इक्वेशन हमें ये भी शो कर रहा है। तो यहाँ पे जो है अगर ये सिक्स इलेक्ट्रॉन जो है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाए तो सिस्टम की energy जो है वो चेंज होगी। तो उसके लिए हम वही इक्वेशन यूज़ करते हैं, यही इक्वेशन क्यू वी। अब जो है क्यू की जगह हम सिक्स इलेक्ट्रॉन लिखते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, और वी जो है कितना है ट्वेंटी किलो वोल्ट है। तो चेंज energy जो है वो क्या होगी वन ट्वेंटी किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है this is the unit of energy. तो यहाँ से जो है Potential difference की जो इक्वेशन है यहाँ से हम कह सकते हैं कि energy की यूनिट जो है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। तो क्या है हम Potential difference और Electric potential में क्या फ़र्क है? हम Potential difference की इक्वेशन जो है वो यूँ लिखते हैं potential energy difference per unit of test charge, और Electric potential की डिफिनीशन जो है energy potential energy per unit of test charge. तो ये भी जो है बाकी कोई फ़र्क नहीं है, ये भी जोल पर कूलम है, ये भी जोल पर कूलम है। यहाँ पे जो है potential energy difference है, यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है, potential energy है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो this is something about the potential difference and electric potential. Thank you.